नमस्कार, FoodCravingsUnlimited में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे फ्रेश coconut और मावा की बर्फ़ी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे एक फ्रेश coconut लिया है, उसको अच्छे से बारीक ग्रेट कर लिया है। और उसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है 100 ग्राम मावा यानी खोया, 100 ग्राम शुगर, और यहाँ पे मैंने लिए हैं ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट्स में मैंने लिया है काजू और पिस्ता, उसको बारीक काट लिया है। अब एक पैन में हम एक चम्मच घी डाल देंगे, एक छोटा चम्मच घी डालना है। उसमें डाल देंगे फ्रेश ग्रेटेड coconut और इसको 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। देखो इसका कलर थोड़ा चेंज हो गया है। अब हम इसमें डालेंगे 100 ग्राम मावा और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। जब शुगर मेल्ट हो जाए अच्छे से तो अब हम इसमें डालेंगे ड्राई फ्रूट्स। तो ये हमारा बर्फ़ी का मिक्सचर बन के रेडी है। अब एक ट्रे को हम अच्छे से घी से ग्रीस कर लेंगे। देखो ऐसा स्ट्रक्चर चाहिए। ये ट्रे को मैंने घी से ग्रीस कर लिया है और उसमें यह सब मिक्सचर डाल देंगे और इसको अच्छे से सेट कर लेंगे और ऊपर से डाल देंगे ड्राई फ्रूट्स। इसको हम स्क्वायर शेप में काट लेंगे। और इसको हमें 5 से 6 घंटे के लिए ठंडा होने देना है। देखो ठंडा होने के बाद बर्फ़ी रेडी है। तो खाने में बहुत ही अच्छी लगती है ये। तो यहाँ पे हम सर्व करेंगे Coconut Barfi। तो एक नारियल से मैंने यहाँ पे 10 से 12 बर्फ़ी बनाई है। So thanks for watching my recipe.